ये दिवाली आपको कैसे मतलब बहुत अच्छे से इसका यूटिलाइजेशन करना है, ये मैं आपको आज के सेशन में बताने वाली हूँ with a proper time table. क्योंकि एक दिन का ब्रेक भी होता है ना बेटा, तो छह घंटे की तो तुम्हारी क्लासेस मिस हो जाती हैं, उनको कवर अप करने में पता नहीं कितने दिन हो जाते हैं और वो बैकलॉग इकट्ठा ही होता चला जाता है। देखो सात से आठ घंटा अगर तुम्हारा सेल्फ स्टडी हो रहा है, तुम्हारा बैकलॉग आराम से क्लियर हो जाएगा। मेक it sure जिनका बैकलॉग नहीं है, जिन्होंने टाइम पर सब सेशन लगाए, अपने टारगेट्स बनाए बैक पोर्शन रिवीजन के। Hello everybody, welcome back to Khan Global Studies. This is doctor Shivani Bhargav, wishing all of you a very very happy and prosperous Diwali. और बच्चों ये दिवाली हमारी होनी चाहिए सिलेक्शन वाली दिवाली है, फेस्टिवल सीजन्स ऑल अराउंड है, लेकिन अभी किसी भी जो भी बच्चा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा हो, चाहे वो NEET हो चाहे वो जेई हो, ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही क्रूशियल टाइम पीरियड होता है। रीजन, अच्छा मैम क्या इसके अंदर दो सवाल हमारे मन में उठते हैं, मैम क्या मैं दिवाली सीजन में बिल्कुल भी ये दिवाली नहीं बनाऊं? बहुत से लोगों से कहते हुए सुना है एक बार दिवाली नहीं बनाओगे तो क्या फर्क पड़ेगा, अगली साल मेडिकल कॉलेज में ही दिवाली मना लेंगे। तो मुझे क्या पूरा मतलब सोशल गैदरिंग से बॉयकॉट होकर अपना पूरा अपने आप को अलग रखकर मुझे सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी चाहिए, या फिर मैम मुझे ना फेस्टिवल भी इंजॉय करना चाहिए? कारण ये है क्योंकि मैम अभी ये मेरा सैचुरेशन आ चुका है, मेरे को भी एक ब्रेक की ज़रूरत है। तो ये जो समस्या है इसी का सोल्यूशन लेकर मैं आपके पास आई हूँ। और अधिकतर टॉपर्स जो होते हैं वो दिवाली पर क्या करते हैं, कैसे करते हैं, और ये दिवाली आपको कैसे मतलब बहुत अच्छे से इसका यूटिलाइजेशन करना है, ये मैं आपको आज के सेशन में बताने वाली हूँ with a proper time table. तो पहली चीज़ तो ये बच्चा है कि दिवाली के ब्रेक्स में सबसे पहली चीज़ जो बड़ी अच्छी होती है वो ये होती है कि हमारे कोई लाइव सेशंस नहीं चल रहे होते, हमारी कोई क्लासेस नहीं चल रही होती। तो वो पूरा जो टाइम है लाइव सेशंस का, क्लासेस का, लगभग वो छः से सात घंटे की क्लासेस जो हम रेगुलरली लगा रहे हैं वो हमारी एनी how of हो चुकी हैं। तो अब मैम क्या मैं क्या करना चाहिए? मैं ना तो ये कहूँगी कि आप पढ़ाई मत करो, क्योंकि मैंने क्या बोला शुरुआत की, ये दिवाली सिलेक्शन वाली, तो हमारे लिए अपना सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। हम ये दिवाली ये सोचते हुए मनाएंगे कि जो नेक्स्ट दिवाली होगी मैम, मैं मेडिकल कॉलेज से आकर अपने घर पे मनाऊं। तो हमें पढ़ाई करनी है, क्योंकि ये बैकलॉग को मारने का, बैकलॉग को कवर करने का सबसे सुनहरा अवसर है, सबसे गोल्डन चांस है बैकलॉग क्लियर करने का। प्लस जिनका मैम बैकलॉग है भी नहीं, मेरा तो करंट रोज बढ़िया अच्छे से चल रहा था, तो बैक पोर्शन रिवीजन के लिए भी इससे अच्छी golden opportunity आपको नहीं मिलने वाली है। लेकिन मैम क्या सिर्फ मुझे पढ़ना ही है? चलो बहुत से बच्चे रेडी भी हो जाएंगे सैक्रिफाइस करने के लिए, लेकिन मैं ये भी नहीं कहूंगी कि आप पूरा ही सैक्रिफाइस कर दो। कारण ये है बच्चा क्योंकि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमारी पूरी साल भर की जर्नी है। मैंने संन्यास जीवन धारण करके, बोलते भी हैं हम, विद्यार्थी का जीवन कैसा, संन्यासी जीवन होना चाहिए, तो हम हमारे लिए सैचुरेशन आ जाता है। तो अब ये एक ऐसा मिड पॉइंट आ गया है कि अब मेरे आने वाले कुछ समय NEET के एग्जाम तक, यानी कि अगर मैं देखूं मोटा मोटा तो मुझे ना कोई ऐसा ब्रेक मिलने वाला है, ना मैं अपने आप के लिए अगर मैं चाहूं भी सही उस दौरान तो मैं ब्रेक लेना अफोर्ड भी नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि एक दिन का ब्रेक भी होता है ना बेटा तो छह घंटे की तो तुम्हारी क्लासेस मिस हो जाती हैं, उनको कवर अप करने में पता नहीं कितने दिन हो जाते हैं और वो बैकलॉग इकट्ठा ही होता चला जाता है। तो ये ब्रेक और ब्रेक की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि हमारा जो ब्रेन है उसको भी बूस्टअप करने के लिए, उसको भी रिफ्रेशमेंट की रिक्वायरमेंट है कि नेक्स्ट NEET के एग्जाम तक अब मैं एकदम, मतलब ये मेरा मूड भी रिफ्रेशमेंट हो जाए कि मैं बहुत जान लगाकर अपनी उसकी प्रिपरेशन कर सकूं। तो उसके लिए हमें क्या करना है बच्चा, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि आपकी कोई क्लासेस नहीं हो रही है तो वो जो छह से सात घंटे जो आपका क्लास का ड्यूरेशन था, वो ड्यूरेशन मेक इट श्योर आप अपनी सेल्फ स्टडी के लिए डेडिकेट करें। फेस्टिवल सीजन है, ठीक है, रिलेटिव्स भी आते हैं, बाहर पटाखे चल रहे होंगे, मम्मी कुछ किचन में अच्छा अच्छा पका रही होंगी, कभी कोई आ रहा है, कभी बाहर पटाखे चल रहे हैं और कभी कोई रिलेटिव्स हमसे मिलने आ रहे हैं। मैम डाइवर्जन तो होता ही है, दिल मेरा भी करता है कि अपने रूम से बाहर निकलकर मैं भी लोगों को अटेंड करूं, मैं भी थोड़ा सा इंजॉय करूं। हमें ये दोनों चीज़ों का बैलेंस बना के रखना है इस दिवाली। मैं आपको सिंपल सा टाइम टेबल बताती हूँ। देखो मॉर्निंग आवर्स, पहली चीज़ तो बच्चा आलस काटने लग जाता है क्लास बंद होने के नाम पर, कि जहाँ क्लास मेरी सेवन थर्टी चलती थी या फिर सुबह साढ़े सात बजे आठ बजे से आपकी क्लास शुरू होती है, तो आप सात बजे उठकर अपना मॉर्निंग रूटीन कंप्लीट करके आठ बजे बिल्कुल कॉपी किताब के साथ बैठ जाते हो। लेकिन जब फेस्टिवल सीजन होता है, जब हमारी क्लासेस ऑफ हो जाती है, तो हमारे अंदर आलस से जन्म लेने लगता है। आप सोचेंगे अरे यार क्लास तो है नहीं, आठ बजे मैम आराम से सो के उठ रहे हैं, नौ दस बजे तक नहा रहे हैं, पढ़ाई का कोई ठिकाना ही नहीं। तो हमें सिर्फ क्या करना है, हमारा जो शेड्यूल था हमें उसी को फॉलो करना है। हमारा जो क्लासेस वाले छः से सात घंटे का टाइम है उसे मुझे एफिशिएंट सेल्फ स्टडी के अंदर डेडिकेट करना है। मॉर्निंग में वैसे भी कुछ नहीं हो रहा होता, कोई फेस्टिवल नहीं मना रहे होते, सारी चीज़ें शाम को होती हैं जो आपके बिग सोर्स ऑफ डाइवर्जन है। तो बिल्कुल आप शाम को अपने फेस्टिवल्स एंजॉय करो। मेक इट श्योर कि पाँच बजे तक की डेडलाइन रख लो कि मैम पाँच बजे तक I will make it sure कि मैं सेवन आवर्स का तो कम से कम मिनिमम मैं स्टडी आवर्स कंप्लीट करूंगा ही सही। उसके लिए सीधा सा कॉन्सेप्ट है, सुबह सात बजे उठो, लेट टू लेट सेवन थर्टी और eight o'clock in the morning आप पढ़ने बैठ जाओ। आठ से नौ, दस, ग्यारह, तीन घंटा वन शॉट बिना किसी डाइवर्जन के, तीन घंटा चुपचाप बैठ के पढ़ाई करनी है। उसके बाद दस मिनट का ब्रेक लो, ठीक है, खाना वाना खा लो, एक बजे तक वापस से पढ़ने बैठो, एक से चार बजे तक छह घंटे तो ये सीधे तुम्हारे ये हो गए।
और तुम चा, चार या पाँच बजे तक कर लो, उसके बाद छोड़ दो किताब, उसके बाद आराम से तुम अपना जो भी फेस्टिवल है आप उसे एंजॉय करो। इससे क्या होगा, देखो सात से आठ घंटा अगर तुम्हारा सेल्फ स्टडी हो रहा है, तुम्हारा बैकलॉग आराम से क्लियर हो जाएगा। मेक इट श्योर जिनका बैकलॉग नहीं है, जिन्होंने टाइम पर सब सेशन लगाया, अपने टारगेट्स बनाए बैक पोर्शन रिवीजन के। आपने जो भी, आपने जब किसी भी कोचिंग या जिस भी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया था, आपका जो पहला लेक्चर था वहां पर, जो पहला चैप्टर आपने जिस भी सब्जेक्ट में पढ़ा था, वैसे दो तीन चैप्टर्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में टारगेट करें और उनका बैक पोर्शन रिवीजन करना शुरू करें। सात से आठ घंटा ऑन एन एवरेज हम दिवाली सेशन में शाम के पांच बजे के पहले पहले अपनी पढ़ाई खत्म कर लेंगे। पांच बजे के बाद आराम से अपने पेरेंट्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ फेस्टिवल को एंजॉय करें, जिससे कि दोनों काम होंगे, मेरी पढ़ाई इफेक्ट नहीं हुई। ये दिवाली सिलेक्शन वाली और बैकलॉग किलर का काम करेगी। और दूसरी चीज कि मैम अब इसके बाद जब सेशंस होंगे एंड एज यू टोल्ड कि अब NEET के एग्जाम तक मेरे पास कोई ब्रेक नहीं है, तो आपको सफर ना करना पड़े, आपका मूड भी रिफ्रेशमेंट हो जाए, उसके लिए पांच बजे से लेकर रात के दस, ग्यारह, बारह ये समय आपका, आपके फ्रेंड्स का, आपके रिलेटिव्स का और आपकी फैमिली के लिए है। मेक इट श्योर ये दिवाली आप इस स्ट्रैटेजी को जरूर फॉलो करने वाले हैं और जितने भी बच्चे ऐसा करने वाले हैं let me know in the comment box. अच्छा, दूसरी चीज, कुछ बच्चे तो और सवा होशियार निकलते हैं ये बताने के बाद, मैम मैं तो पांच बजे के बाद भी पढ़ाई करूंगा। मैं ये भी सजेस्ट नहीं करूंगी किसी को भी कि पांच बजे के बाद भी पढ़ाई करो, आप अपना फेस्टिवल बिल्कुल ही इंजॉय ना करो। उसका केवल एकमात्र कारण यह है, ह्यूमन ब्रेन है, हमें भी रिफ्रेशमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। इसके बाद ये सुनहरा अवसर कभी आने वाला ही नहीं है। मुझे NEET तक मेरे माइंड को एक्टिवली काम करते हुए रहना, बनाए रखना चाहिए, तो मेरे को भी बूस्टअप के लिए मुझे एक ब्रेक का रिक्वायरमेंट है, तो ये आपके लिए एक ब्रेक का भी काम कर रहा है। और जो बच्चे, मैंने अपने करियर में कितने सारे ऐसे बच्चे देखे, मैं बोलती थी बेटा चले जाओ घर और इस तरीके से मैनेज करना, वो जोश जोश में घर नहीं जाते थे, ठीक है, वो मतलब पूरा दिवाली यहाँ पर ना यहाँ पढ़ाई होती थी और दिवाली के बाद अब उन्हें चाहिए होता है मैम ब्रेक चाहिए, और वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आप दोनों चीज़ों का बैलेंस करके चलेंगे और आई होप आप में से बहुत सारे लोग इसे फॉलो करेंगे और जितने लोग भी फॉलो करने वाले हैं please let me know in the comment box. That's all, thank you everyone. वापस से मुलाकात होगी and again wishing all of you a very very happy and prosperous Diwali from my side. और मेरी पूरी KGS फैमिली की तरफ से आप सबकी दिवाली बहुत ही शुभ हो और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये दिवाली आप सबके लिए सिलेक्शन वाली हो। Thank you, bye bye.